नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे कौन बनेगा विधायक के तहत कुशेश्वरस्थान विधानसभा उपचुनाव के बारे में। बिहार विधानसभा उपचुनाव के लिए बिहार में सियासत तेज है। बिहार में सभी राजनीतिक पार्टियां चुनाव को लेकर एक्शन में हैं। बिहार विधानसभा की दो सीटों के लिए कुशेश्वरस्थान और तारापुर में होने वाले उपचुनाव को लेकर सियासत तेज हो गई है। राजनीतिक पार्टियों की तरफ से अपने अपने उम्मीदवारों की घोषणा की जा रही है। इस उपचुनाव में महागठबंधन में रार देखने को मिल रहा है। ऐसे में लंबे समय से साथी रहे कांग्रेस और राजद दोनों ने कुशेश्वरस्थान और तारापुर में अपने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। साथ ही साथ एन डी ए ने भी अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। इस उपचुनाव में एक अहम कड़ी बनकर सामने आए पप्पू यादव की पार्टी जाप ने भी इन दोनों सीटों पर जो है अपने समर्थन का ऐलान जो है वो कर दिया है। ऐसे में प्रदेश में हो रहे इस दोनों सीटों के उपचुनाव के लिए सियासत आसमान पे है। ऐसे में आइए आज हम बात करेंगे कुशेश्वरस्थान सीट के बारे में। कुशेश्वरस्थान सीट पर इस बार एन डी ए ने उम्मीदवार का सीधा मुकाबला राजद से देखने को मिलेगा। हालांकि यह सीट कांग्रेस की पारंपरिक सीटों के रूप में जाना जाता है। यही वह कारण है जिसमें कि कांग्रेस ने अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। हालांकि राजद को लग रहा है कि यहां से वह जीत सकती है, तो ऐसे में राजद ने भी अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। जदयू की तरफ से कुशेश्वरस्थान से जदयू के दिवंगत विधायक शशि भूषण हजारी के पुत्र अमन भूषण हजारी को जदयू का उम्मीदवार बनाया गया है। तो वहीं कांग्रेस की तरफ से अतिरेक कुमार को कांग्रेस का उम्मीदवार बनाया गया है। तो वहीं फिर राजद की बात करें तो राजद ने गणेश भारती को अपना उम्मीदवार बनाया है। इधर चिराग पासवान की पार्टी ने भी अपने उम्मीदवार उतारने की बात कही है। तो अब बात कर लेते हैं जाप की। तो जाप पर प्रमुख पप्पू यादव ने कहा कि कांग्रेस के समर्थन में हमारा ऐलान है, यानी कि उन्होंने कांग्रेस का समर्थन करने की बात कही है। आपको बता दें कि कुशेश्वरस्थान सीट पर शशि भूषण हजारी थे, लेकिन कोरोना काल के दौरान उनका निधन हो गया, तो ऐसे में उपचुनाव की घोषणा की गई है। अगर हम विधानसभा चुनाव दो हज़ार बीस की बात कर लें तो कुशेश्वरस्थान विधानसभा क्षेत्र मैदान में जो है कुल सोलह प्रत्याशी जो है चुनाव मैदान में थे। वहां पर कुल मतदाताओं की संख्या दो लाख पचास हजार सात सौ छियासी थी, जबकि चुनाव में कुल एक लाख छत्तीस हजार चार सौ इक्यासी मतदाताओं ने भाग लिया था। यहाँ पर दो हज़ार बीस के चुनाव में कुल चौवन दशमलव चार दो प्रतिशत मतदान हुआ था। वहीं अगर हम बात कर लें शशि भूषण हजारी के वोटों की, तो उन्हें जो है तिरपन हजार नौ सौ अस्सी वोट मिले थे और इनके निकटतम प्रतिद्वंदी कांग्रेस के अशोक कुमार थे, जिन्हें छियालीस हजार सात सौ अंठावन वोट मिला था। वहीं अगर हम बात कर लें तीसरे स्थान की, तो तीसरे स्थान पर लोजपा का नंबर था और यहाँ से लोजपा की उम्मीदवार पूनम कुमारी को तेरह हजार तीन सौ बासठ वोट मिले थे। इस विधानसभा चुनाव में लोजपा ने सबसे ज्यादा जदयू को नुकसान पहुंचाया था। बिहार में होने वाले इस उपचुनाव में जदयू, कांग्रेस, राजद, लोजपा के बीच में टक्कर है। ऐसे में अब देखना है कि किसे कितना मत मिलता है और कौन कितने वोट से जीत पाता है। तो ये थे कुशेश्वरस्थान विधानसभा उपचुनाव को लेकर एक अपडेट। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।